हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग तो आज हम रिव्यू करेंगे दिल लाइन किंग का उससे पहले जो जो इस चैनल पे नए है तो सब्स्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा देना तो बिना टाइम गवाए चलिए शुरू करते हैं कहानी है कि जंगल का राजा मुफासा एक शर्यंतर की तहत मोथ हो जाता है और शर्यंतर रषता है उसके ही सगेबाई सकारने मुफासा का मोथ उसके ही बेटे सिंबा के सामने होता है और सिंबा को ये लगता है कि ये सब कुछ उसी की वज़े से होता है सिंबा को मारने भी सब्सक्राइब करने इसा लगा कि आप दिसको के डॉकुमेंटरी पर कंपाल का विजियल है तो friends आप बात कर लेते फिल्म के ड़ंग के बारे में हिंदी ड़ंग के बारे में तो शारूख थैंस बहुत ही ज़ादा wait कर रेते इस फिल्म के release होने के लिए क्योंकि जंगल का राजा मुफसा का voiceover दिया है और उनके बेटे आरियन खां ने Simba का Voice Over दिया है तो friends आप बात कर रहे थे उनके Voice Over कैसा है तो Aryan Khan ने जो Voice Over दिया है Simba का, मतलब Kamal का है Kamal का दिया है जो teaser आये था कुछ दिन पहले कि मैं Simba मुफासा का बेटा हूँ मतलब Kamal का दिया है तब से बहुत ही ज़ादा वेट कर रहा था मैं especially मैं बहुत ही ज़ादा वेट कर रहा था कि Aryan Khan का Voice कैसा है मतलब Kamal का दिया है परफेक्ट, वान वाड़, परफेक्ट है Aryan Khan का Voice Simba के लिए तो friends आप बात कर ले थे शारूखान के Voice Over के बार में तो मुझे उतना ज़ादा अच्छा नहीं लगा अच्छा लगा बट उतना ज़ादा अच्छा नहीं लगा जैसा मुझे Aryan Khan का Voice लगा Simba के करेक्टर के लिए मुझे उतना ज़ादा अच्छा नहीं लगा मुझे एसा लगता कि शारूखान बात करे मुझे एसा नहीं लगता कि जो Simba का Voice-over दिया है Aryan Khan नहीं वो Kamal का है तो फ्रेंट्स आप बात करें तो फिल्म के कोमेडी के बारो में तो कमेडी आपको फिल्म में दो करेक्टर का कोमेडी बहुत ही सदा है एक Sanjay Mishra ने जो Voice-over दिया है और एक जो स्रेश तलपर ने तलपर ने जो Timon का जो Voice-over दिया है कामाल का कोमेडी यह भर-भर के कोमेडी आपको देखने को मिलेगा तो फ्रेंट्स फिल्म कैसी है स्टोरी को मैं मैं 7 देना चाहता हूँ स्टोरी को और जो Voice-over और कामाल का Voice-over तो पुरा मैं देना चाहता हूँ तो 7 आउट ओफ 10 मैं देना चाहता हूँ मुझे इसा लगता है बट मैं होता कोन हूँ रेटिंग देने वाला का माल का फिल्म है आप थेटर में जाके देखिए तो वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए